Hello friends, thank you thank you thank you so much मेरी इस जर्नी में मेरे साथ रहने के लिए। And thank you to Chanchal Gupta ji, जो सीनियर लॉयर और सोशल वर्कर है, जिन्होंने हमें गोल्डन अचीवर अवार्ड के लिए नॉमिनेट किया और हमें ये अवार्ड मिला उनकी वजह से। मैं भी फटाफट रेडी होके पहुंच गई थी। एक महीने पहले मुझे बताया गया था कि इस दिन आपको आना होगा, हम आपको अवार्ड देख रहे हैं। तो मैंने इतना इसको सीरियसली नहीं लिया कि हाँ ठीक है, जाना है, अवार्ड लाना है। पर जब मैं वहाँ पे पहुँची और बड़े-बड़े दिग्गजों को मैंने देखा, तब मुझे रियलाइज़ हुआ यार ये तो एक बहुत बड़ी जगह पे आ गई हूँ मैं, जहाँ इतने बड़े-बड़े मिनिस्टर्स हैं, पार्लियामेंट स्पीकर्स हैं और इतनी अच्छी अच्छी प्यारी प्यारी बातें की, मैं तो बता ही नहीं सकती आपको। अवार्ड मिलना तो एक बहुत अपने आप में ही बहुत बड़ी बात है, लेकिन ऐसे लोगों से जो खुद इतने फेमस है उनके हाथों से मिलना बहुत बहुत एक सपना सा है किसी के लिए, और मेरे लिए भी ये सपना था। लेकिन सच बात बताऊँ, ये अवार्ड क्यों मिला है, ये आप लोगों के प्यार की वजह से मिला है। आप लोग इतना प्यार देते हैं, इतना मोटिवेट करते हैं, इतने अच्छे अच्छे कमेंट्स करते हैं, और thank you उन लोगों का भी <laughs> जो इतने गंदे कमेंट्स भी करते हैं। टाइम तो निकाल रहे हैं ना हमारे लिए कहीं ना कहीं से। तो thank you है आप सबका हमारे साथ जुड़ने के लिए, इतना प्यार देने के लिए और हमें इतनी दूर इस सफ़र पे लेके आने के लिए। आशा करती हूँ आप सब ऐसे ही हमारे साथ जुड़े रहें और हमारे साथ और आगे चले, और हम सब, मतलब क्या बोलूँ, बहुत ही अच्छा लग रहा था। बहुत दूर दूर से अलग-अलग जगहों से लोग आए थे, काफ़ी लोग आगरा से आए थे, जयपुर से आए थे। तो ये एक्स चीफ मिनिस्टर है उत्तराखंड के सर, नाम तो खैर मुझे अभी याद नहीं आ रहा, अब आपको तो याद है ना कि Chatori Rajani कितनी भुलक्कड़ है, भूल जाती है। सो, बहुत सारे लोगों को सम्मानित किया गया था, अवार्ड दिया गया था और बहुत ही अच्छा लग रहा था। पहले तो मुझे लगा कि यार कॉन्क्लेव है, ऐसे है, थोड़ा बोरिंग ना हो, लेकिन सच में वहाँ जो इंटेलेक्चुअल बातें हुई और काफ़ी चीज़ें तो सुन के बहुत अच्छा लगा। और फिर आ गए थे Chirag paswanji. अब उनके आने के बाद तो मुझे रियलाइज़ हुआ, अरे यार सबसे बड़ा एक्साइटमेंट तो यहीं पे है। मतलब chief minister of food industry अगर मुझे अवार्ड दे रहे हैं तो इससे बड़ी बात क्या हो सकती है। तो पहले मुझे नहीं पता था कि सर हमें देंगे अवार्ड। मैं वहाँ बैठे बैठे मन में यही बोल रही थी, गुरुजी प्लीज़ इनके हाथ से अवार्ड मिल जाए, एक फ़ोटो इनके साथ हो जाए। मतलब आज की डेट में हार्ट थ्रॉब ऑफ इंडिया बोला जाता है, मिलियंस इनके फॉलोअर्स हैं और इतना अच्छा ये बोलते हैं, मैं आपको क्या बताऊँ। इन्होंने पाँच मिनट की एक छोटी सी ही स्पीच दी थी, लेकिन बहुत ही दमदार और बहुत ही शानदार स्पीच दी थी। मुझे पहले नहीं पता था कि सर इतने फेमस है। जैसे ही मैंने इनके साथ फ़ोटो डाली, फिर जो मैसेजेस पे मैसेजेस आने लगे, फिर पता चला कि सर कितने फेमस है, खास करके लेडीज़ के बीच में भी हार्ट थ्रॉब ऑफ इंडिया बोला जाता है इनको। एंड मैं सुपर एक्साइटेड थी जब मेरा नाम लिया गया और मैं गई, और फिर मुझे रियलाइज़ हुआ कि हाँ जी, मुझे सर से ही मिल रहा है।
तो कैमरे वाले भैया को मैंने अपना फ़ोन दिया और कहा कि प्लीज़ अच्छी सी फ़ोटोज़ ले ही लेना, मिस मत कर लेना, सर के साथ तो मुझे पिक चाहिए ही चाहिए। इस ऐसे इसी तरीके से <laughs> इस ऐसे मतलब आप समझ सकते हो, मेरे को समझ ही नहीं आ रहा है मैं क्या बोलूँ क्या कहूँ। इतना एक वो अलग ही फीलिंग थी वहाँ पे खड़े होके, मैं समझा ही नहीं सकती। धीरे धीरे हर एक को अवार्ड दिया गया, जिन कुछ लोग हम पंद्रह से आसपास लोग थे उनको सम्मानित किया गया और सर ने मुझे कॉन्ग्रेचुलेशंस बोला, इतना अच्छा लगा और हमें एक सर्टिफिकेट भी दिया। और जाते जाते मैंने भी बदमाशी की, सर को अपना कार्ड दिया और मैं तो बोल ही नहीं पाई फॉलो करना ऑब्वियसली अच्छा <laughs> नहीं लगता, पर मैंने सर को कार्ड दे के कहा सर ज़रूर देखेगा और मोटिवेट कीजिएगा। और उन्होंने देख के मुझे बोला कार्ड को लेके हाथ में, चटोरी बहुत ही अच्छा नाम है। और आप मानोगे जब मैंने ये स्टेटस पर डाला तो मेरी बेस्ट फ्रेंड का मैसेज आया कि सीए तो मैं हूँ, तुझे सीए का अवार्ड कैसे मिला? <laughs> फिर मैंने उसको समझाया, अबे ओ ध्यान से देख, गोल्डन अचीवर है मेरी माँ। <laughs> तो ये कॉमेडी हुई थी, बहुत ही इंजॉय किया हमने। बा, बाकी जब तक सब लोगों को अवार्ड्स नहीं मिले तब तक हम वहीं पे थे। बाकी लोगों से भी बात करके बहुत अच्छा लगा। टेक्सटाइल फील्ड से कोई था, कोई मिसेस इंडिया थी, कोई बेडशीट और वो you know अलग अलग जगह से थे, उनके अलग अलग फैक्ट्रीज़ थी, मतलब जो भी थे बड़े बड़े फैक्ट्रीज़ के लोग थे। गोल्डी मसाले के सीईओ भी वहाँ पे थे और इनका नाम मुझे याद नहीं आ रहा, पर ये दोनों सिस्टर्स कथक में बहुत ही फेमस है और पार्लियामेंट स्पीकर भी है। और ये जो भैया जिनके साथ मैं पिक खिंचवा रही हूँ, जो स्टूडियो की तरफ से आए थे, वो हमारे फॉलोअर भी है। फिर हमने सोचा क्यों ना उस बोर्ड के साथ पिक ली जाए जहाँ पे मेरी भी फ़ोटो लगी हुई है, एंड not to miss. बहुत खुशी हुई। सबसे पहले मैंने अपनी ये फ़ोटो जो है अपने पापा को भेजी, लेकिन उनको वो डाउनलोड ही नहीं कर पा रहे थे, पता नहीं क्या हुआ। मैं इतनी एक्साइटेड थी उनको कि मेरे पापा देखे और प्राउड फील करे कि देखो उनकी बेटी किससे अवार्ड लेके आई है। फिर सर पासवान जी ने दो शब्द कहे, बहुत ही प्यारे से मैंने बताया जैसे आप लोग को, बहुत अच्छे से उन्होंने बोला और बहुत ही अच्छा लगा सबको। आज तो आज तो अगर सच बोलूँ तो मुझे पता ही नहीं चल रहा है कि मैं क्या बोलूँ। मतलब अभी भी जब इस वीडियो को देख रही हूँ तो मेरे रोंगटे खड़े हो रहे हैं, गूज़बम्प्स हो रहे हैं और मुझे इतना अच्छा लग रहा है कि इतने बड़े बड़े दिग्गजों के साथ मेरा नाम जोड़ा गया। बहुत ही प्राउड मोमेंट था। इतने सारे न्यूज़पेपर्स में ये वाली फ़ोटो छपी जहाँ हम सब अवार्डीज़ सर के साथ खड़े थे और <clears throat> इतने सारे न्यूज़पेपर्स में आए हमारी फ़ोटोज़। तो it is such a proud moment. और एक बार फिर तहे दिल से आप सबका शुक्रिया करना चाहूँगी क्योंकि आप लोग ने इतना प्यार दिया तभी आज मैं यहाँ पर हूँ। और इन मैडम को भी मिला था, ये जयपुर से आए थे, टेक्सटाइल इंडस्ट्री, इनको भी अवार्ड मिला था। फिर हम बात करने लगे तो ये मुझे बता रहे थे कि हम आपको जानते हैं, आपके वीडियोस देखते हैं। सर को मैं अपना कार्ड देते हुए, उनसे बात करते हुए और शर्माते हुए कि हाय कुछ गड़बड़ तो नहीं कर दी मैंने ऐसे बात करके। <laughs> बस फिर थोड़ी बहुत फ़ोटोग्राफी चलती रही। उसके बाद हम लोग भी पहुंच गए थे खाना खाने के लिए।
सो, ये सारा प्रोग्राम जो हुआ था चाणक्य में हुआ था होटल अशोक में जहाँ पे टोमेटो सूप था साथ में बटर और स्टेक्स वो थे पनीर की सब्ज़ी थी दाल मखनी थी राइस थे बहुत तरह तरह के सैलड थे बहुत सारे ऑप्शंस थे खाने में बहुत अच्छे से किया गया था सारा इंतज़ाम। देखिए दाल मखनी है यहाँ पे मिक्स वेज है पनीर दो भिंडी दो प्याज़ा है और यहाँ पे दम आलू है। तो मैंने सिर्फ दम आलू खाया था थोड़ा सा टेस्ट किया था और यहाँ पे मिक्स वेज थी और यहाँ पे बन रहे थे पास्ता। सो मैंने मेन कोर्स में सबसे ज़्यादा खाया था रेड सॉस पास्ता जो सुपर सुपर अमेजिंग था। तरह तरह के सैलड्स थे और कम से कम चार साढ़े चार तो बज ही चुके थे फोर थर्टी हो गया था और सबको इतनी भूख लग गई थी क्योंकि बारह बजे से हम लोग अवार्ड फंक्शन में बैठे थे। फटाफट जैसे ही सारे अवार्ड्स ख़त्म हुए सब टूट पड़े खाने पे। बर्तन देख रहे कितना क्यूट सा है। फिर मैं आपको ज़रूर दिखाऊंगी। आगे मीठा भी था बहुत इंटरेस्टिंग और ये दूसरे काउंटर में भी सेम ही सब्जियां लगी थी मेरे को जाने के बाद पता चला। गर्मा गर्म जलेबी जलेबी के साथ थी रबड़ी रबड़ी के साथ और भी बहुत ही अमेजिंग मीठा था। आगे चलिए मैं आपको बताती हूँ। कुल्फ़ी थी और यहाँ पे थी खीर जो कि थी रोज़ फ्लेवर। हालांकि मैंने मीठे में सिर्फ रबड़ी टेस्ट की थी पर बहुत ही अच्छा लग रहा था। रसमलाई थी लखनवी और यहाँ पे फलूदा एंड कुल्फ़ी।